IPL 2022 मेगा उक्षन के डेट सामने आ चुकी है बस ओपचारी के ऐलान BCCI की तरफ से किया जाना बाकि है अब ऐसे में सभी टीमें अपनी प्लानिंग के तहत उक्षन में जाएंगी और उसी अनुसार ही प्लेयर्स के लिए बोली लगाएंगी दस टीमें हैं आठ पुरानी और दोने आज हम बात करेंगे IPL इतियास की इस दूसरी सबसे सफल टीम यानिकी चेनली सूपर किंकी साथ ही बात करेंगे दोनी के उन लकी खिलारियों की जो दोनी को चैंपियन बनाते हैं और इस बार के उक्षन में दोनी उन खिलारियों को लेने की पूरी कोशिश करेंगे दसल आप लोग जानते हैं कि दोनी अपनी टीम में ज़्यादा बदलाव नहीं करते हैं इसलिए कहा जाता है कि IPL के इतियास में CS के सबसे काम्याब टीमों में से एक है लेकिन इस बार मेगा उक्षन है और चेने ने पुराने खिलारियों में सिर्फ जड़े जा दोनी रुतुराज और मोहिन अली को अपने साथ रिटेन किया है इस बार भी दोनी को अगर पिछले सीजन की तरह टीम को चेंपियन बनाना है तो उन्हें एक काम जरूर करना होगा और वो ये कि पुराने खिलारियों की टीम में वापसी जरूर करानी होगी दोनी को अपने उन लखी खिलाडियों को टीम में वापस लाना होगा जो टीम के जीत में एहम योगदान देते आए हैं तो उस लिस्ट में सबसे पहला नाम है फाब डुपलेशिस का फाब डुपलेशिस चेने के लिए सबसे अच्छे ओपनर साबित हुए हैं कई मोकों पर उन्होंने धमाल मचा है आईपियल के 100 मैचों में डुपलेशिस के बल्ले से 2935 रन निकले हैं 265 चोके और 96 चकों के साथ डुपलेशिस ने अपने पूरे आईपियल के करियर में धमाल किया है 276 चेने को फाप डुपलेशिस के साथ जरूर जाना चाहिए और धोनी कोशिश करेंगे कि डुपलेशिस को अपने खेमे में जरूर ले 276 चेने के लिए जरूरी समय पर बल्ले और गेन से अपना प्रदसन करके दिखाते हैं अलंकि आईपियल का ज़्यादा अनुबवर मिचल सेंटरर को अभी नहीं है लेकिन जैसे आईपियल भारत में वापस आ रहा है और चेने की पिच इस्पिनर्स के लिए मददगार साबित होती है तो दोनी और चेने इसके बारे में जरूर सोच सकते हैं आरश्विन आईपियल के मास्टर रहे हैं कुछ सीजनों पहले वो चेने का एहम हिस्सा हुआ करते थे आरश्विन के टीम में वापस आने से इस्पिनर्स की जोड़ी को मजबूत मिलेगी आरश्विन की तरफ से भी इस बार में ऐसे संकेत मिल रहे हैं जो ये बताते हैं कि वो भी चेने के साथ जोड़ना चाहते हैं आईपियल के 166 मैचों में अरश्विन ने 145 विकेट निकाले हैं साथ ही अश्विन की इकोनोमी बहुत शांदार है वो साथ से नीचे से रन देते हैं तो इसलिए दोनी चाहेंगे कि अश्विन भी इस बार उनके खेमे में जरूर आएं चोथा नाम दोनी का सबसे फैबरिट खिलारी है नाम है दीपक चाहर चेनेई की टीम को अपने तेज गेंदबाजी पर भी काम करना होगा चेनेई की पिछ तो स्पिनर्स की मदद करती है लेकिन चेनेई को अपने और मैच बाहर खेलने होगे तो स्पिनर्स और तेज गेंदबाजों का संतूलन बनाए रखने के लिए टीम में दीपक चाहर जैसे स्विंग गेंदबाज की बहुत जरूत है खास तोर पर नई गेंद के लिए IPL की बात करें तो 63 IPL मैचों में दीपक चाहर के नाम 69 विकेट है 13 रंदे का 4 विकेट लेना दीपक चाहर का बेस्ट फिगर है इसलिए दोनी चाहेंगे कि दीपक चाहर को भी वो अपनी टीम में जरूर सामिल करें तो आपका हमारी इस रिपोर्ट पर क्या कहना है और आपको क्या लगता है इन खिलारियों में से कौन सा खिलारी चे नई सूपर किंग में बड़ी मुश्किल से जाएगा आपका जो भी मानना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं